पादर की डेथ हो जाने के पाद मदर बच्चों को अपने पैरेंट्स की हाँ पर लेकर जाती है कुछ रीजन्स की वज़े से बच्चों को घर में छोपकर रहना पड़ता है यहाँ से एक बहुत ही अजीब तरीके से स्टोरी अनफोल्ड होती है हेलो फ्रेंट्स आज मैं से सब्क्राइर नहीं हम से बाट कर रहे थे वह कहते हैं कि लाइफ में घर तर्म मैं आप बता नहीं सकते हैं पहले तो हमारी बहुत ही इसके बाद इसकार नाम था क्रिस्टोफर मदर का नाम ता कोरिन और फादर का भी नाम क्रिस्टोफरी था फादर हमेशा अपने काम से ज़रा दूर रहते थे आज घर पर आये तो उन्हें देखका सब लोग बहुत एक्साइड़ थे फादर ने भी सब के लिए गिफ लाया था मदर के लिए उन् उस पर कोई भी धान ने दे पाता वो और कुछ बताबाती इससे पहले कोरिन अच्छी दरीए से तयार होकर बाहर आके वह एक्साइड़ थी क्योंकि फादर को प्रमोशन मिलका है अब वो और भी जादा बीजी हो जाएंगे इस बात से गैदरिन को बहुत बुरा लगा वो जड़ा लेट हो गया दोर पर नौक आई पर पुलिस की थी फादर का एक्सेड़न हो चुगा था और उनकी डेथ हो जाती है सब लोग को बहुत शौक लगा ट्विंस को तो अपने फादर की बहुत जादा याद आती थी कोरिन बहुत जादा डिस्टाब होने लगके उसके करने का तो ट्राय कर ही रही है पैसे ना दे पाने की वज़े से कैथरीन का पैरे क्लास भी छूट जाता है कोरिन ने बहुत सारे लेटर्स लेकर इन्हें पोस्ट कर दिया थोड़े दिनों बाद को लेटर्स का रिपला आता है उसने फिर अपने सब बच्चों को कहा कि अब फिर से उनके पास जाकर माफी माग लेगी सबको मना लेगी बच्चे ज़रा कंफिर्स थे क्योंकि यहां की पूरी लाइफ छोड़कर उन्हें वहाँ पर जाना पड़ेगा और कोरिन ने प्रॉमिस किया कि मेरी पैरन्स बहुत ही जादा रीच है यहां पर इनकी जो भी सब चीजे थी इस से जादा वह उने पाई कर कर देगी क्योंकि वैसे भी यह लॉन पे नहीं कर पाई ले लेगी इसके बाद एक कोरीन की सीटे में पहुंच है वह ने लेने केलिए कोई آया नहीं था वैसे रात में बहुत टैम तब वॉक करते करते हैं वह कोरिन के घर पर आlen कोरिन को हेटी किया है, क्योंकि कोरिन अपने फादर से खलोज थी। ऐलिवय ने बच्छों को एक उपर का कमरा दिया जहां अबर कोरीन की फादर उन्हें देख ना पाए बच्चे घर में है एक सिक्रेट था अबने फादर को कुछ भी पताना नहीं चाहती थी अगर फादर ने पहले उसे माफ कर दिया इसके बाद उन्हें पता सकती आ कोरी ने समझा दिया कि मेरे फादर बहुत ही ओल्ड है वो कभी में मर सकते हैं एक बार उन्हें अगर मुझे फिर से एक्सेप्ट कर लिया फिर हम मिलिनियर बन जाएगे हमें इस तरीके से रहने की जरूरत नहीं पड़ेगी कोरी ने कहा कि मैं दिन बर यहां पर नहीं रह सकत अगर ट्विन्स को खेलना है तो उपर एटिक है वहाँ पर वो खेल सकते हैं बातरूम यूज करते वक कभी भी लड़का और लड़की एक साथ नहीं जाएंगे अलिविया ने कहा कि अगर तुमारे ग्रैंट फादर को पता चला तुम लोग यहां पर रह रहो तो बहुत ही कि लाए ट्विन्स उसे कहते हैं हम यहां पर नहीं रहना बहुत ही बोर हो रहे थे उन्हें घर पर जाना था कोरिन उन्हें समझाती है कि तुम्हें कैथरिन और क्रिस्टोफर का सब कुछ चीज़ें सुननी चाहिए ट्विन्स मानते नहीं और हल्ला करने लगके तभी ऑलि अलिविया ने कहा कि तुम्हें जो अच्छा लगे तुम कर सकती हो यह मेरा घर है और मेरी सब चीज़ी यहां पर चलेगी उसने को अपना शर्ट निकालने के लिए कहा इतने सालों बात कोरिन वापस आये तो इस वाज़े से ऑलिविया ने को बहुत मारा था बच्चे भी मदर मुझे बहुत मारा करती थी तो इस वाज़े से अपने फादर के बहुत ही ग्लोस थी हमेशे मेरी मदर मेरे फादर को मेरे खिलाव बहुत ही अलग अलग चीज़े पताया करते थी स्लोली स्लोली मेरे फादर भी काम में बीजी हो गए थे तो इस वाज़े से मैं घर में अकिली पड़ गए, तब ही मेरे फादर का हाब ब्रदर हमारे पास रहने किला है, तुकि उसकी मदर की डेथ हो गई थी, यानि कि वो कोरिन का इंडारेक्टली अंकल था, वो बहुत हैंडसम और काइन हाटर था, कोरिन और उसमें प्याहल हो गया, इन दोनों ने भाग कर भी नहीं हुआ, इसके बाद नेकसे नम देते हैं, ट्विन्स के लिए क्रिस्टोफर गार्डन पेंट कर रहा था, ओलिविया ने कैथरिन से बुछा कि उपर चल क्या रहा है, कैथरिन के दिया है कि क्रिस्टोफर पेंट कर रहा है, वो एक बहुत ही अच्छा पेंट है रह उसी दरेगे से इन ब्रदर सिस्टर में भी कोई रिलेशन्शिप हो सकती है, अब इसके बाद थोड़े दिन बीट गए थे, और कोरिन बच्चों को देखने के लिए आई ही नहीं, वो आने के बाद कहती है कि मुझे पूरा डाइम मेरे फादर के साथ ही बिताना पड़ा, वो सेलिंग गई थी, उनके साथ पिकनिक पर गई थी, ये बात कैथरिन को अच्छी नहीं लगती, उसने कहा एक मंद हो गया, तुम हमें देखने के लिए आई ही नहीं, तुम्हें जल्दी अपने फादर को मनाना चाहिए, हमें भी बाहर जाना है, हम इतने भी बुरे नही कि वो आपने खुद के ग्रैंड चिल्रन को एक्सेप्ट ना करे, कोरीन अब उन्हें सच बताती है, कहती कि मेरे फादर ने मुझे माफ किया, पर एकी कंडिशन पर, कि मुझे कोई भी बच्चे नहीं, अब वो उन्हें बच्चों के बारे में नहीं बता सकती, फादर कि बॉक्स में बन हो गया था, इसे जल्दी से जाकर एक खोल थे तो अनकॉंशेस हो चुका है, कैथरीन ने उसे होट वाटर में बहुत हीट किया, उसके बहुत अच्चे से खैल रखती है, इन्हें हेल्प करने के लिए कोई आया भी नहीं था, इसके बाद और भी टाइम गुजर जाता है, अब डारेक्ली क्रिस्मस आ चुका था, कैथरीन जरा पॉजिटोली गहती है, कि हमें ऑलिविया के लिए गिफ बनाना चाहिए, इगिफ बनाने के बाद ऑलिविया सिर्फ इसे देख लेती है, और वेसे फेक कर चली गई, कोरीन जब इने मिलने के लिए तब बहुत सारे गिफ लेकर आए, बच्चे बाहर की दुनिया मिस करते थे, तो उनके लिए टिवी भी लेकर आती है, उसने कैथरीन के लिए बहुत ही ब्यूटिफुल सा ड्रेस लाया हुआ था, कैथरीन ने कहा कि ड्रेस पहन कर हम जाएंगे कहा, हम हमेशा ऐसे हाइड ह वोकर नहीं रह सकते हैं, आज घर में क्रिसमस की पार्टी थी, तो कैथरीन और किस्टो PDF दोनों आने की जीत करते हैं, कोरीन भी इसके लिए मान गई, उन्हें पार्टी में लेकर गई, पर उपर की लिकर कैबिनेट में ने बन करकर रखते हैं, जहासे उस सिर्फ पार्टी देख सके एक बॉटल लेने के लिए उलिवया उपर आई थी पर वो निकालती नहीं वो बच्चों को पकड़ी लेती है पार्टी में फर्स टाइम हम कोरिन की फादर को देखते हैं वो बहुत ही बुड़े थे कोरिन की फिर से फैमिली में आने से उन्हें बहुत अच्छा से बात अजीव लगें पर रिस्टोबर कहता है मदर अब अमीर होने वाली है उसके पीछे तो बहुत लोग होंगे कैथरीन अब रूम में चली गई पर क्रिस्टोबर आसपास घुमता रहता है जब कोरिन को बात पता चली तो बहुत ज़्यादा गुस्टा हो जाती है क्रि वीभू उसे बहुत बुरा लगा कि उसने कल यह सब किया था वो गयती कि हम इस तरीके से नहीं रह सकते हैं अगर हमारे पास पैसे नहीं तो क्या हुआ हम कहीं भी एड़िस कर लेंगे बच्चे सुनकर उसे कहने लग गए कि हम यहाँ पर रह सकते हैं जादा वरी मत करो कैथरीन ने कोरीन से बूचा कोरीन ने खा कि अब तुम लोग बड़े हो रहे हो तो अलग-अलग चेंजेस तो आने ही वाले हैं वो गैथरीन के एक ड्रेस लेकर आती है जब यह ड्रेस कैथरीन पहन रही थी तो क्रिस्टोफर उसे देख लेता है यह ज़र ऑक्वर्ड था सुबाओने पर इसे निकालने के लिए भूब बहुत ट्राय करते हैं पर निकालनी पाते हैं कैथरीन करिस्टोफर सहया दिये कि तुम्हारे कोई भी गलती नहीं थी तुम से रहे थे तुम मेरे बहुत पास हो मैं हमेशा लटक्यों के बारे में ही सोचता रहता हूँ वसे लगता है कि कैथरीन बहुत ही ब्यूटिफुल है पर वो इस तरीके से सोचना नीचाहता कैथरीन के हेर से टार निकालने का कोई भी वे नहीं था तो उसके सारे हेर्स कट कर दिया एक दिन कैथरीन जब डांस प्रैक्टिस कर रही थी तो क्रिस्टफर और वो मस्ती करने लग ये गलत है ये रेलाइस करकर एक दूसरे से दूर हो जाते है आज कल ट्विन्स बाहर जाने का नाम भी नहीं लेते थे उन्होंने उन्हें खिड़के में आकर बाहर जाने के लिए का पर फिर वे उमानते नहीं एक दो साल ये सब यही पर रहे है कैथरीन और क्रिस्टोफर क को भी बहार जाना था तो रात में क्रसी के मदद से नीचे उतर जाते हैं एक ब्यूटिफुल से लेक के पास आये वंडर करते हैं क्या कोरिन उनके लिए कुछ करेगी वो उस पर अब ट्रस नहीं करते हैं कोरिन बच्चों से मिलने के लिए पर डारेली चार पाज मंद के ब बच्चों से कहती है कि मेरी शादी हो गई है वहने मुन पर थी इसी वज़े से उनसे मिलने के लिए नहीं आ पाई क्रिस्टोफर कहता है कि ऐसा अब नहीं चलेगा दो साल हो गए हम यही पर बड़े हो रहे हैं वो इस तरीके से अब यहाँ पर नहीं रह सकते हैं क्याथरि रहे हैं क्रिस्टोफर से कहा अब हम यहाह से निकल जाना चाहिए हमें बाद में कितने बीचों II प्यिस्टोफर नहीं जी सकते हैं क्रिश्टोफर ने कहा कि हम倍 करना व Hill यह तक्रिक का मिन रहे हो और भी जाधा गुस्सा आ काथ्रेन ने क्रिस्टूपर की जखम देखी वह दोनों किस कर ले दै अगली दीन ने दोनों करीब थे और ऑलीविया के लिए बहुत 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 बेलीविया करती थी उसने कहा तुम्हें गौण्ड ही माफ कर सकता प्रिस्टोफर अब जब चाहें यहां से निकल सकते हैं अब हर रोज राद में जाकर घर से थोड़े-थोड़े पैसे निकालने लगके एसे थोड़े-थोड़े पैसे चुराते हुए इन्हें बहुत टाइम लग सकता था पर इनके बास कोई आप्शन नहीं था एक रहा जब यह ऐसे निकले हुए थे तो कोरिन का हजबन ड्रंग होकर सोया हुआ था कैथरिन उसके पास गए वो क्यूरेस थी तो उसे किस कर लेती है इसके बाद वो पैसे लेकर रूम में आके बाहर क्रिस्टोफर फेंस को देख रहा था यह अभी अभी बनवाई गई थी और इस पर के रही थी क्रिस्टोफर संजगै कि कैथरिन थी उस पर बहुत जिजादा गुस्सा अ गुस्सेat अमेर, क्रिस्टोवरmeye से यह सहती है कुछ था हम यह सब चीज बन कर सकते हैं कृस्टोफर ने कहा कि मैं तुमसे बहूत पयार करता हूँ एक दिन इनका ट्विन को भीज़ वह इनके पास आई, कहती कि तुम्हारा ट्विन ब्रदर बहुत ही जादा इल था, हमने उसे बचाने की बहुत कोशिश की पर कुछ भी कर नहीं पाए, उसकी डेथ हो गे, इन सब को यह बहुत ही बुरा लगता है, अब एक पल भी यहां रह नहीं सकते थे, दोनों मिलकर डिस स्लोली स्लोली सब मेड्स को निकाल रहे हैं, हम खुद का जितना फाइदा कर सके, हमें उतना कर लेना चाहिए, क्रिस्टोफर को शौक लगता है, कि एक्च्छल में उसकी ग्रैंट फादर की 6 मंस पहले ही डेथ हो गई है, और इनको अपनी न्यू लाइफ बहुत ही इसका मतलब है, जो डोनट कोरिन ने उन्हें भेजे थे, यह पॉईजनस थे, शायद इसी वज़े से इनके छोटे ब्रदर की डेथ हो गई, इन सब का आवा सुनकर ऑलिवया ओपर आगे, वो ने मार रही थी, पर क्रिस्टोफर ने उसकी चड़ी ले ली, वो ऑलिवया को कर लेता है, और सब लोगों को एटिंग में जाने के लिए कहा, उन्हें पता था कि ऑलिवया को एटिंग में जाने से डर लगता है, वो भी उसे घसिट्टी घसिट्टे वही पर लेकर गया, वो ऑलिवया वहां से नहीं जा पाए, उसकी हालत बहुत ज़्यादा खराब क्रिस्टोफर उसे कहता है कि प्लीज हमें जाने दो हम कोरिन के बेटे सर्वन को पता चल गया कि यहां पर चल कह रहा था वह जाकर फेंस की बन कर देता है और यह सब यहां से भाग के कैथरिन हम से कहती है अब हम उस प्लेज पर कभी भी नहीं जाएंगे पर हमारी मुलाकात फिर से हमारी मदल से हो सकती है मुझ में और क्रिस्टोफर की बीच में जो भी है इस वज़े से कोरिन को हमेशा शेम में जीना पड़ेगा यही उसके लिए सजा होगी प्रिस्टोफर के साथ होना यह कैथरिन का अपने मदर से लिया गया हुआ एक बदला था इसी के साथ है मुवी एंड हो जाती है अगर आपको वीडियो चलगा तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा बहुत साए मुवीज लेकर आज रहता हो तो प्लीज इ प्लीज और बेल नुट विशन आइकोन दोने मद भुलेएगा वीज इसे मलेंगे और एंगर मुवी साथ त्रीगलेट